नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अब भी हम लोग वर्तमान में कौन क्या है इससे रिलेटेड हंड्रेड प्लस क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये अगस्त 2021 तक अपडेटेड लिस्ट है। तो आप इन एक एक क्वेश्चन को रट लीजिए। उससे पहले चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर, जो पास वाली घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? तो देखिए अभी वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति ये रामनाथ कोविंद है, जो कि भारत के चौदहवें क्रम के राष्ट्रपति हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? तो एम वेंकैया नायडू ये अभी वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति हैं, जो कि तेरहवें क्रम के उपराष्ट्रपति हैं। और उपराष्ट्रपति जो होते हैं ये राज्यसभा के सभापति होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, राष्ट्रीय महिला आयोग यानी एनसीडब्ल्यू के अध्यक्ष कौन है? तो रेखा शर्मा एनसीडब्ल्यू के अध्यक्ष हैं। एनसीडब्ल्यू की फुल फॉर्म होती है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन, ठीक है। वर्तमान में भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो सुनीत शर्मा ये अभी वर्तमान में भारतीय रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में लोक सेवा समिति के अध्यक्ष कौन है? तो अधीर रंजन चौधरी यह भी वर्तमान में लोक सेवा समिति के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में भारत के कानून मंत्री कौन है? तो किरण रिजिजू अभी वर्तमान में भारत के कानून मंत्री हैं। वर्तमान में भारत के गृह मंत्री कौन है? तो अमित शाह अभी वर्तमान में भारत के गृह मंत्री हैं। वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री कौन है? तो राजनाथ सिंह अभी वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री हैं। वर्तमान में भारत के वित्त मंत्री कौन है? तो निर्मला सीतारमन जी यह भी वर्तमान में भारत के वित्त मंत्री हैं। वर्तमान में राज्यसभा के महासचिव कौन है? तो दीपक वर्मा अभी वर्तमान में राज्यसभा के महासचिव हैं। राज्य राज्यसभा में विपक्ष के नेता कौन है? तो मल्लिकार्जुन खड़गे जो है ये वर्तमान में राज्यसभा में जो है विपक्ष के नेता हैं। राज्यसभा में सत्ता पक्ष के नेता कौन है? तो पीयूष गोयल जी ये राज्यसभा में सत्ता पक्ष के नेता हैं। वर्तमान में भारत के पहले लोकपाल कौन है? तो पिनाकी चंद्र घोष भारत के पहले लोकपाल हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो एन वी रमना सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हैं, जो कि अड़तालीसवें क्रम के मुख्य न्यायाधीश हैं। भारत के अटॉर् महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल कौन है? तो के के वेणुगोपाल हैं। वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो श्री नरेंद्र मोदी जी नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। नीति की फुल फॉर्म होती है national institution for transforming India जो है नीति की फुल फॉर्म होती है। नीति आयोग की स्थापना जो है योजना आयोग के स्थान पर एक जनवरी 2015 को श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था।
वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? तो राजीव कुमार वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। वर्तमान में नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो अमिताभ कांत वर्तमान में नीति आयोग के सीईओ हैं। वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री कौन है? तो डॉक्टर एस जयशंकर, यह भी वर्तमान में भारत के विदेश मंत्री हैं। वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है? तो अनुराग सिंह ठाकुर वर्तमान में भारत के खेल मंत्री हैं। वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री हैं। लोकसभा में सत्ता पक्ष के नेता कौन है? तो श्री नरेंद्र मोदी जी लोकसभा में सत्ता पक्ष के नेता हैं। वर्तमान में राज्यसभा के सभापति कौन है? तो एम वेंकैया नायडू वर्तमान में राज्यसभा के सभापति हैं। वर्तमान में राज्यसभा के उपसभापति कौन है? तो हरिवंश नारायण सिंह ये राज्यसभा के उपसभापति हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? तो कुलदीप सिंह सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं। आसूचना ब्यूरो यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो के अध्यक्ष कौन है? तो अरविंद कुमार इंटेलिजेंस ब्यूरो के अध्यक्ष हैं। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग यानी रॉ के निदेशक कौन है? तो सामंत कुमार गोयल जो है ये रॉ के निदेशक हैं। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सीबीआई के निदेशक कौन है? तो सुबोध कुमार जायसवाल सीबीआई के निदेशक हैं। राष्ट्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी एनआईए के अध्यक्ष कौन है? तो कुलदीप सिंह एनआईए के अध्यक्ष हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन है? तो सुबोध कुमार जायसवाल सीआईएसएफ के महानिदेशक हैं। वर्तमान में भारत के रक्षा सचिव कौन है? तो अजय कुमार वर्तमान में भारत के रक्षा सचिव हैं। वर्तमान में भारत में वर्तमान में भारत के मुख्य सतर्कता आयुक्त कौन है? तो सुरेश एन पटेल जो है ये वर्तमान में भारत के मुख्य सतर्कता आयुक्त हैं। वर्तमान में भारत के सॉलिसिटर जनरल कौन है? तुषार मेहता वर्तमान में भारत के सॉलिसिटर जनरल है। भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई के चेयरमैन कौन है? तो दिनेश कुमार खारा एसबीआई के चेयरमैन है। वर्तमान में नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? तो गोविंदा राजलू चिंटाला नाबार्ड के अध्यक्ष हैं। नाबार्ड की फुल फॉर्म होती है national bank for agriculture and rural development जो है नाबार्ड की फुल फॉर्म होती है। नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? 12 जुलाई उन्नीस सौ बिरासी को नाबार्ड की स्थापना हुई थी। नाबार्ड को हिंदी में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक जो है बोला जाता है, ठीक है। भारतीय जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी के अध्यक्ष कौन है? तो एम आर कुमार है। एलआईसी की फुल फॉर्म होती है लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन। वर्तमान में सेबी के चेयरमैन कौन है? तो अजय त्यागी सेबी के चेयरमैन है। सेबी की फुल फॉर्म होती है securities and exchange board of India, आपको याद रखना है। वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? तो सौरव गांगुली बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं। बीसीसीआई की फुल फॉर्म होती है board of control for cricket in India.
वर्तमान में बीसीसीआई के सचिव कौन है? तो जय शाह बीसीसीआई के सचिव हैं। संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी के चेयरमैन कौन है? तो प्रदीप कुमार जोशी यूपीएससी के चेयरमैन है। यूपीएससी की फुल फॉर्म होती है union public service commission, UPSC की फुल फॉर्म होती है। भारतीय दूर दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो पी डी वाघेला है। और भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण को अंग्रेजी में telecom regulatory authority of India जो इसको बोला जाता है। वर्तमान में एनटीपीसी के चेयरमैन कौन है? तो गुरदीप शाह सॉरी गुरदीप सिंह एनटीपीसी के चेयरमैन है। एनटीपीसी की फुल फॉर्म होती है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन जो इसकी फुल फॉर्म होती है। वर्तमान में भारत के लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो ओम बिरला वर्तमान में भारत के लोकसभा अध्यक्ष हैं। वर्तमान में भारत के महासचिव कौन है? तो उत्पल कुमार सिंह वर्तमान में भारत के महासचिव हैं। वर्तमान में लोकसभा में विपक्ष के नेता कौन है? तो अधीर रंजन चौधरी वर्तमान में लोकसभा में विपक्ष के नेता है। वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो सुशील चंद्रा है। सर्वोच्च न्यायालय के कानूनी सेवा समिति के अध्यक्ष कौन है? तो आर एफ नरीमन है। आपको याद रखना है आर एफ नरीमन जो है ये सर्वोच्च न्यायालय के कानूनी सेवा समिति के अध्यक्ष हैं। भारत के मुख्य सूचना आयुक्त यानी सी आई सी कौन है? तो यशवर्धन कुमार सिन्हा जी हैं। भारतीय नौसेना यानी इंडियन नेवी के प्रमुख कौन है? तो एडमिरल करमबीर सिंह है। भारत के पहले सी डी एस यानी चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? तो जनरल बिपिन रावत हैं। सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ के महानिदेशक कौन है? तो राकेश अस्थाना बीएसएफ के महानिदेशक हैं। भारतीय तटरक्षक बल यानी आईसीजी के महानिदेशक कौन है? तो के नटराजन है। इंडो तिब्बत बॉर्डर पुलिस यानी आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? तो एस एस देसवाल आईटीबीपी के महानिदेशक हैं। सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी के महानिदेशक कौन है? तो कुमार राजेश चंद्रा एसएसबी के महानिदेशक हैं। भारतीय थल सेना यानी इंडियन आर्मी के प्रमुख कौन है? तो general Manoj Mukund Naravane Indian army के प्रमुख हैं। वर्तमान में भारतीय थल थल सेना वर्तमान में भारतीय थल यानी इंडियन आर्मी के उप प्रमुख कौन है? तो ये हैं उपेंद्र द्विवेदी। आपको याद रखना है। भारतीय वायुसेना यानी इंडियन एयरफोर्स के प्रमुख कौन है? तो air chief marshal R K Singh Bhadauria, Rakesh Kumar Singh Bhadauria हैं। ठीक है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक है यानी सीएजी यानी कैग कौन है? तो गिरीश चंद्र मुर्मू है। सीएजी की फुल फॉर्म होती है controller and auditor general of India.
भारत के लेखा महानियंत्रक यानी सीजीए कौन है? तो सोमा राय बर्मन है। सीजीए की फुल फॉर्म होती है कंट्रोलर जनरल अकाउंटेंट, ठीक है। वर्तमान में सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो अशोक कुमार माथुर है। वर्तमान में भारत के कैबिनेट सचिव कौन है? तो राजीव गौबा जी हैं। वर्तमान में भारत के विदेश सचिव कौन है? तो हर्षवर्धन श्रृंगला वर्तमान में भारत के विदेश सचिव हैं। वर्तमान में भारत के वित्त सचिव कौन है? तो टीवी सोमनाथन जो है वर्तमान में भारत के वित्त सचिव हैं। राष्ट्रीय कैडेट कोर यानी एनसीडब्ल्यू के महानिदेशक कौन है? तो लेफ्टिनेंट जनरल तरुण कुमार है। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी के महानिदेशक कौन है? तो एम ए गणपति एनएसजी के महानिदेशक हैं। वर्तमान में भारत के कानून सचिव कौन है? तो अनूप कुमार मेहंदीरत्ता वर्तमान में भारत के कानून सचिव हैं। चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो आई बी रेड्डी चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो प्रसून जोशी हैं। भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो शक्तिकांत दास, जो कि आरबीआई के पच्चीसवें नंबर के गवर्नर हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम है। भारतीय रिजर्व बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन है? तो सुबोध सॉरी सुधा बालकृष्णन जो है ये भारतीय रिजर्व बैंक के एमडी एंड सीईओ है, ठीक है। वर्तमान में बीसीसीआई के पहले लोकपाल कौन है? तो बीसीसीआई के पहले लोकपाल डीके जैन है। वर्तमान में बीसीसीआई के सीईओ कौन है? तो हेमांग अमीन जो है बीसीसीआई के सीईओ हैं। वर्तमान में इसरो के अध्यक्ष कौन है? तो इसरो के अध्यक्ष डॉक्टर के सिवान है। इसरो की फुल फॉर्म होती है Indian space research organisation, ISRO की फुल फॉर्म होती है। इसरो की स्थापना पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई थी। मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है, आपको याद रखना है। राष्ट्रीय सॉरी संयुक्त राष्ट्र संघ यानी यूएनओ के महासचिव कौन है? तो एंटोनियो गुटेरस यूएनओ के महासचिव हैं। यूएनओ की फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन। विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष हैं डेविड मलपास, ठीक है। न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो Marcos Troyjo new development bank के अध्यक्ष हैं। एशियाई विकास बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो मासास्को अस्कावा एशियाई विकास बैंक के अध्यक्ष हैं। अंग्रेजी में इसको एशियन डेवलपमेंट बैंक बोला जाता है। वर्तमान में नालको के सीएमडी कौन है? तो श्रीधर पात्रा नालको के सीएमडी है। नालको मतलब नेशनल एल्युमिनियम कंपनी है।
ठीक है, वर्तमान में एफटीआईआई के अध्यक्ष कौन है? तो शेखर कपूर हैं। एफटीआईआई की फुल फॉर्म होती है film and television institute of India. ठीक है, वर्तमान में आईसीसी के सीईओ कौन है? मनु साहनी आईसीसी के सीईओ हैं। आईसीसी की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। वर्तमान में एफटीआई सॉरी वर्तमान में एफ I F A के अध्यक्ष कौन है? तो फीफा के अध्यक्ष हैं जियानी इन्फेंटिनो। फीफा की फुल फॉर्म होती है federation international de football association, जो इसकी फुल फॉर्म होती है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक कौन है? तो टेड्रोस एधानोम है। डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म होती है world health organisation. W H O की स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी और मुख्यालय स्विट्जरलैंड, जनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। ठीक है, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी एन एस ए कौन है? तो अजीत डोभाल जी हैं। एन एस ए की फुल फॉर्म होती है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। भारत के उप सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो दत्ता पाटसलीकर है। वर्तमान में नासा के अध्यक्ष कौन है? तो बिल नेल्सन नासा के अध्यक्ष हैं। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया यानी पीटीआई के अध्यक्ष अध्यक्ष कौन है? तो अभिक सरकार पीटीआई के अध्यक्ष हैं। प्रसार भारती बोर्ड यानी पीबीबी के चेयरमैन कौन है? तो ये सूर्य प्रकाश हैं। ठीक है, राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन है? तो नृत्य गोपाल दास हैं। भारतीय बैंक संघ के सीईओ कौन है? तो सुनील मेहता भारतीय बैंक संघ के सीईओ हैं। भारतीय चार्टर्ड अकाउंटेंट संस्थान के अध्यक्ष कौन है? तो अतुल कुमार गुप्ता हैं। वर्तमान में एनसी वर्तमान में एनसीईआरटी के निदेशक कौन है? तो ऋषिकेश सेनापति हैं। एनसीईआरटी की फुल फॉर्म होती है national council of education research and training, आपको याद रखना है। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी डबल ए आई के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं संजीव कुमार। इसकी फुल फॉर्म होती है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। ठीक है, वर्तमान में F I double C I के अध्यक्ष कौन है? तो देखिए इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं उदय कुमार। ठीक है, और इसकी फुल फॉर्म होती है federation of India chambers of commerce and industry, आपको याद रखना है। असम राइफल्स के महानिदेशक कौन है? तो इसके महानिदेशक हैं प्र, प्रदीप चंद्रन नायर। ठीक है, वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? तो ग्रेग बार्गेल हैं जो कि न्यूजीलैंड के हैं और आईसीसी के आईसीसी की फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। प्रेस सूचना ब्यूरो यानी पीआईबी के महानिदेशक कौन है? तो जयदीप भटनागर हैं।
और पीआईबी की फुल फॉर्म होती है प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो, ठीक है। भारतीय तीरंदाजी संघ यानी डबल ए आई के अध्यक्ष कौन है? तो अर्जुन मुंडा है। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो प्रियांक कानूनगो जो है ये राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष हैं। भारतीय पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है? तो दीपा मलिक हैं। कर्मचारी चयन आयोग के चेयरमैन कौन है, जिसे एसएससी बोला जाता है? तो ब्रिसार बृजराज शर्मा है और एसएससी की फुल फॉर्म होती है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। बीएसएनएल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक कौन है? तो प्रवीण कुमार पुरवार है, ठीक है। बीएस बीएसएनएल की फुल फॉर्म होती है भारत संचार निगम लिमिटेड। आपको याद रखना है भारत संचार निगम लिमिटेड। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो अरुण कुमार मिश्रा जो है ये राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। इंपीरियल टोबैको कंपनी यानी आईटीसी के अध्यक्ष कौन है? तो संजीव पुरी हैं। भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन है? तो डॉक्टर नरेंद्र ध्रुव बत्रा जो है ये भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो जी सतीश रेड्डी डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं। डीआरडीओ की फुल फॉर्म होती है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। वर्तमान में बार्क के निदेशक कौन है? तो अजीत कुमार मोहंती बार्क के निदेशक हैं, ठीक है। बार्क की फुल फॉर्म होती है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, ठीक है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई के निदेशक कौन है? तो मनोज आहूजा सीबीएसई के निदेशक हैं। सीबीएसई की फुल फॉर्म होती है central board of secondary education, ठीक है। तो दोस्तों ये थे vartman me kaun kya hai इससे related hundred plus question. I hope कि ये वीडियो पसंद आया रहेगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से ऑन कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.